अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि किस तरीके से हम SEO Edge Blogger template में Footer Credit को चेंज कर सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले मैं एक ब्लॉग क्रिएट करूंगी जो कि डेमो ब्लॉग होगा और उसमें हम SEO Edge Blogger template को अपलोड करेंगे। यहाँ से मैं इसे डाउनलोड कर लूँगी और फिर हम अपलोड कर लेंगे। अगर आपको अपलोड नहीं करना आता तो उसका भी कंप्लीट प्रोसेस मैंने पहले एक वीडियो में डिस्क्राइब कर दिया है। अगर आपको नहीं करना आता तो आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आपके साथ शेयर कर दूंगी। तो यहाँ पर हम एक डेमो ब्लॉग क्रिएट करेंगे। मैं SEO Edge के नेम से ही यहाँ पर एक ब्लॉग को क्रिएट कर दूंगी। ये देखिए हमारे पास SEO Edge Blogger template एक डेमो ब्लॉग क्रिएट हो चुका है। और यहाँ पर यहाँ पर मैं जाकर एडिट HTML करूँगी, क्योंकि यहाँ पर पहले बाय डिफ़ॉल्ट जो blogger template था वो उसको चेंज करूँगी और यहाँ पर SEO Edge Blogger template को अपलोड कर दूँगी। ये देखें अपडेट सक्सेसफुल। अब मैं आपको दिखा देती हूँ एक दफ़ा, ये हमारे पास यहाँ पर अपलोड हो चुका है। अब इस वाले हमारे blogger template में हमें Footer Credit को चेंज करना है। तो इसके लिए यहाँ पर मेरे पास टू कोड्स हैं जो कि मैं इन दोनों को अप्लाई करके आपको दिखाऊंगी, दोनों ही वर्क करेंगे। इसमें आपने थोड़ी सी चेंजिंग करनी है कि यहाँ पर अपने ब्लॉग का URL ऐड करना है, उसके बाद यहाँ पर टैग की जगह पर आपको कोई भी वर्ड ऐड करना है, अपना नेम ऐड कर सकते हैं या फिर ब्लॉग का नेम। बाकी आपको इसी तरीके से रहने देना है। यहाँ फ़ॉन्ट साइज़ वन पिक्सल का मतलब है कि बाकी का इसके बाद कोड अप्लाई करने के बाद जितना भी वो स्टाइल होगा उसका फ़ॉन्ट साइज़ वन पिक्सल होगा। सेकंड वाले कोड में इसी तरीके से आपको कॉपीराइट के सामने से जो 2024 नज़र आ रहा है, यहाँ पर आप जिस ईयर में ये वीडियो देख रहे हैं वो वाले ईयर यहाँ पर ऐड कर देना है। अपने ब्लॉग का URL यहाँ पर ऐड करना है और यहाँ पर आप कोई भी कलर ऐड कर सकते हैं, यानी कि उस कलर कोड को ऐड करना है आपने, जो भी कलर आप अप्लाई करना चाहते हैं। उसके बाद for setting opacity to zero, इसमें आप हम कंटेनर रो ऐड करते हैं जिसमें हम बाकी का जितना भी नीचे लिखा होगा इस कोड को अप्लाई करने के बाद उस सबको हाइड किया जाता है। यही कोड पहले मैं बाकी वाले जो remove footer credit वाली वीडियो बनाई है मैंने सोरा टेम्पलेट्स को या फिर Galaxy Template में, उनमें भी हमने अप्लाई किया है। लेकिन यहाँ पर SEO Edge में थोड़ी सी यहाँ पर चेंजिंग होगी, यानी कि कोड को किसी और तरीके से अप्लाई करना होगा, क्योंकि इसके HTML का व्यू थोड़ा सा डिफरेंट है बाकी वाले blogger templates की बजाय। तो सबसे पहले कोई भी चेंजिंग करने से पहले आपने बैकअप ले लेना है। उसके बाद यहाँ पर मैं एडिट HTML करूँगी। अब यहाँ पर हम देख लेंगे कि हमारे पास Footer Credit में क्या वर्ड ऐड है, यानी कि यहाँ पर डिज़ाइन बाय लिखा है। हो सकता है आपके क्रिएटेड बाय, क्राफ्टेड बाय कुछ भी ऐसे का वर्ड्स हों, तो जो भी वर्ड्स होंगे आपने वही वर्ड यहाँ पर सर्च करना है। किस तरीके से कहीं पर भी क्लिक करके कंट्रोल एफ प्रेस करना है और यहाँ पर डिज़ाइन बाय लिख देना है। अब ये देखें यहाँ पर हमारे पास डिज़ाइन बाय आ चुका है। अब ये डिज़ाइन बाय में जो भी कोड यहाँ पर ऐड है, ये इस वाले blogger template की तरफ से जो हमारे पास वहाँ पर Footer Credit शो हो रहा है उस वाले Footer Credit का लिंक है।
ये वाला design by free blogger template distributed by blogger template, ये वाला Footer Credit है यहाँ पर जो कि ऐड हुआ है। इस डिज़ाइन बाय के ऊपर आपको यहाँ पर फुटर कॉपीराइट मिलेगा। ये देखें, इस फुटर कॉपीराइट के ऊपर फुटर कंटेनर और फुटर आउटर, ये दो ऑप्शंस मिलेंगी। इसमें से आपने फुटर कंटेनर वाली को चूज़ करना है। यहाँ पर फुटर कंटेनर ये देखें, यहाँ पर क्लिक करके आपको एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के बाद हम यहाँ पर अपना फर्स्ट कोड ट्राई करेंगे। ये वाले कोड को मैं कॉपी कर लूँगी। याद रहे आपको अपने ब्लॉग का यूआरएल ऐड करना है और जो भी वर्ड आप ऐड करना चाहें वो वाला वर्ड ऐड करना है। अब इस वाले कोड को कॉपी कर लिया। इस फुटर कंटेनर के नीचे आपको इस कोड को पेस्ट कर देना है इस तरीके से। अब थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करें तो जहाँ पर बी सेक्शन क्लोज हो रहा है यहाँ पर आपको तीन डिव क्लासेस मिलेंगी। इसमें से आपने एक को कॉपी कर लेना है और यहाँ पर एंटर प्रेस करके डिव क्लास को पेस्ट कर देना है। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो ये कोड वर्क नहीं करेगा। यहाँ से सेटिंग को सेव कर देना है। अब इस सेटिंग को हम सेव कर देंगे। ये देखें अपडेट सक्सेसफुल। अब इस वाले पेज के हम रिफ़्रेश करके देख लेते हैं कि यहाँ पर ये कोड ने वर्क किया है या नहीं। तो ये देखें यहाँ पर जो पहले से Footer Credit था वो हाइड हो चुका है और जो हमने Footer Credit को ऐड किया है वो यहाँ पर अब शो हो रहा है। यहाँ पर आप अपनी मर्ज़ी का कोई भी Footer Credit ऐड कर सकते हैं। अगर अब मैं सेकंड वाले कोड को ट्राई करूँगी तो उसके लिए यहाँ से मैं रिस्टोर कर लूँगी उस वाले blogger template को अगेन, ताकि उस blogger template का ओरिजिनल Footer Credit वहाँ पर शो हो। ये देखिए यहाँ पर मैंने अपलोड कर लिया है और again design by free blogger templates यानी कि वही वाला Footer Credit यहाँ पर शो हो रहा है। अब हम इसके लिए सेकंड कोड को ट्राई करेंगे। उसके लिए अगेन आपने एडिट एच टी एम एल में जाना है। उसी तरीके से सेम आपको वहाँ पर डिज़ाइन बाय लिखा है तो यहाँ पर डिज़ाइन बाय सर्च करना होगा। ये देखें यहाँ पर डिज़ाइन बाय में वही सब कुछ वही लिंक आ चुका है। उसमें अगेन आपको ऊपर फुटर कॉपीराइट यहाँ पर लिखा है, उसके ऊपर दो ऑप्शंस मिलेंगी, footer container and footer outer. आपको फुटर कंटेनर वाले को चूज़ करना है और यहाँ पर एंटर प्रेस कर देना है। अब ये देखें, याद रहे आपको जो फर्स्ट कोड मैंने सेकंड वाले कोड में जो कोड पहले दिया है उसको पहले ऐड करना है, लेकिन इसमें आपको अपने ब्लॉग का यूआरएल ऐड कर लेना है। यहाँ पर ये पेस्ट कर दिया। उसके बाद आपने सेकंड वाले कोड को कॉपी करना है और जो अभी हमने यहाँ पर पेस्ट किया कोड वहाँ पर एंटर प्रेस करके वहीं पर ही उस सेकंड कोड को पेस्ट करना है। लेकिन जो कोड अभी हमने यहाँ पर पेस्ट किया है उसके नीचे इस कोड को पेस्ट करना है सेकंड वाले को। अगर आप इससे ऊपर ऐड कर देंगे तो ये कोड जो है वो हाइड करने के लिए होता है। आपका अपना कॉपीराइट जो आप ऐड कर रहे हैं Footer Credit वो भी हाइड हो जाएगा और वहाँ पर शो नहीं होगा। अब हमने सेकंड वाले कोड को भी ऐड कर दिया है। पहले वाले कोड को आपको पहले ऐड करना है फुटर कंटेनर के नीचे और सेकंड वाले को बाद में पहले वाले के नीचे। अब अगेन बी सेक्शन में जाना है आपने, यहाँ पर तीन डिव क्लास मिलेंगी, आपको एक को कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर देना है और इस सेटिंग को यहाँ से सेव कर देना है।
ये हमारे पास अपडेट सक्सेसफुल हो चुका है। अब हम अपने ब्लॉग को रिफ़्रेश करके देख लेते हैं। तो ये देखें हमारे पास यहाँ पर फुटर कॉपीराइट चेंज हो चुका है। अब ये देखें यहाँ पर टैग जो है वो ब्लैक कलर में शो हो रहा है। आप चाहें तो अपने कोड में कलर कोड को चेंज करके इस वाले कलर को चेंज कर सकते हैं। अगर आपको कलर CODES नहीं पता तो मैं इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगी। अपनी मर्ज़ी का कोई भी कलर कोड यहाँ से सिलेक्ट करें और अपने कोड में उसको पेस्ट करके कोई भी कलर चेंज कर सकते हैं Footer Credit में। करना क्या है, यहाँ पर आपको जहाँ कलर लिखा है वहाँ पर उस कोड को चेंज करना है। ये देखें यहाँ पर मैं कलर में इस वाले ये ब्लैक कलर के लिए ये कोड है, यहाँ पर वाइट में चेंज कर दूँगी इसको और सेटिंग को सेव कर दूंगी। अब देखते हैं यहाँ पर ये कलर अप्लाई हुआ है या नहीं। यहाँ से इस पेज को रिफ़्रेश करके देख लेते हैं और ये देखें यहाँ पर आप जो भी कलर चाहें, सिर्फ आपको करना क्या है, उसके लिए कलर कोड को यहाँ से चेंज करना है और उस वाले कलर को अपने Footer Credit में ऐड कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप SEO Edge Blogger template में Footer Credit को चेंज कर सकते हैं। ये सभी कोड्स मैं डिस्क्रिप्शन में इनके लिंक दे दूंगी, आप वहां से जाकर इन कोड्स के एक्सेस ले सकते हैं। अब मैंने आपको बताया था कि आप सेकंड वाले कोड में जो दो कोड मैंने प्रोवाइड किए हैं उसमें दूसरे वाले कोड को बाद में ही ऐड करना है, क्योंकि अगर आप उसे पहले ऐड करेंगे तो जितने भी Footer Credit होगा सभी हाइड हो जाएगा। अब ये देखिए मैं आपको करके दिखा देती हूँ। अगर हम सेकंड वाला जो कोड है उसको मैं पहले ऐड कर दूँ अपने कॉपीराइट प्रोवाइड करने से पहले, इसे सेव करके मैं आपको दिखा देती हूँ। अब ये देखिए इस पेज को रिफ़्रेश कर लेंगे और ये वाला जो सेकंड वाला कोड है वो पहले ऐड करने से जो भी Footer Credit होगा वो सब कुछ हाइड हो जाएगा। ये देखें, इसलिए अगर आप चाहते हैं कि आपको यहाँ पर अपना Footer Credit ऐड करना है तो ये वाले कोड को जो कि हाइड करने के लिए है उसको अपने जो आपने कॉपीराइट लिंक या कोड प्रोवाइड किया है उसके बाद आपको ऐड करना है, फिर सेटिंग को सेव करना है और इस तरीके से आप अपना Footer Credit ऐड कर सकते हैं। I hope आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।